दोस्तों, अक्सर मेरे पास ये सवाल आता है कि भैया लोग कहते हैं आप इंटेलिजेंट बन जाओ, बहुत स्मार्ट बन जाओ, लेकिन ऐसे कैसे मैं इंटेलिजेंट बन जाऊँ? जितनी मेरी कैपेबिलिटी है, मेरी क्षमता है सोचने की, मैं उसको कैसे अचानक से बढ़ा लूँ, एकदम से जीनियस बन जाऊँ? पॉसिबल नहीं है। तो हमें ऐसी बातें सुन के बुरा लगता है, ऐसा लगता है कि हम कुछ नहीं कर सकते, जो इंटेलिजेंट है वो जीत जाएँगे, आगे बढ़ जाएँगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक कड़वा सच बताऊँगा, जो किसी के लिए तो कड़वा है, किसी के लिए मीठा है। एक छोटी सी कहानी बताऊँगा। दो लोग थे, दोनों का होलसेल बिजनेस था, दोनों लोग सब्जियों के थोक का व्यापार करते थे। उनमें से एक बहुत तेज था, बहुत स्मार्ट था, बहुत इंटेलिजेंट था, एक बहुत ही सीधा था, सीधा सच्चा काम करता था, मेहनत करता था। तो जो तेज दिमाग वाला था ना, उसने दिमाग के घोड़े दौड़ाए, धक्के खाए, सर्च करी और एस्टिमेट कर लिया कि उस साल अकाल पड़ने वाला है, बारिश बहुत कम होगी या ना भी हो, अकाल पड़ने वाला है, किसी एक सब्जी के दाम बहुत ही बढ़ जाएँगे, प्रोडक्शन नहीं होगी ज़रूरत के हिसाब से। पूरा दिमाग लगा के अपनी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके उसने उस सब्जी को होल्ड करना शुरू कर दिया। सीजन आने से पहले ही, अकाल पड़ने से पहले ही, बारिश का सीजन होने से पहले ही उसने उसको होल्ड करना शुरू कर दिया, गोदाम भरने शुरू कर दिए, एक का दस करने की उम्मीद में। जो दूसरा आदमी था, जो सीधा था, सरल था, वो अपना व्यापार करता रहा, चीजें खरीदता रहा, बेचते रहा। उसने कुछ भी नहीं सोचा, उसमें इतना दिमाग ही नहीं था, इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी, इतनी पावर ही नहीं थी, वो अपना काम करता रहा। उसके बाद बारिश का सीजन आया, जो उम्मीद थी वही हुआ। पहले कुछ दिन बारिश पड़ी नहीं, वो चालाक बिजनेसमैन होलसेलर बहुत खुश। लेकिन दोस्तों, उसके बाद अचानक से मौसम ने ऐसी करवट ली, बारिश ही बारिश होती चली गई। पिछले कई सालों से भी ज्यादा बारिश पड़ गई। मौसम के प्रेडिक्शन जो थे वो असलियत में नहीं बदले, असलियत तो कुछ और ही हो गई। जो सब्जी उसने होल्ड करी हुई थी, गोदामों में भरी हुई थी, उसकी इतनी बंपर फसल हुई कि रेट गिरते चले गए, बिल्कुल फ्री के बराबर हो गई। और जो उसके गोदामों में माल भरा था उसमें उसको बहुत मोटा घाटा लग गया, बहुत नुकसान के नीचे वो आ गया, काफी कुछ उसने अपना खो दिया। और जो इंसान सीधा सरल था, नॉर्मल काम कर रहा था, उसको कोई घाटा नहीं हुआ, सस्ते रेट में माल खरीदा, सस्ते में बेच दिया। और जब बहुत ही सस्ता था माल, थोड़ा सा रोक लिया, थोड़े से रेट बढ़ गए, बेच दिया। इसने तो बल्कि पैसा भी कमा लिया। तो दोस्तों, कहां काम आई समझदारी, प्रोएक्टिवनेस, इंटेलिजेंस, इस सिचुएशन में तो काम नहीं है। और अगर आप अपने जीवन में झांकोगे ना, ऐसी बहुत सी सिचुएशंस, बहुत से लोग, परिस्थितियाँ मिल जाएँगी जहाँ पे इंटेलिजेंट होने का, प्रोएक्टिव होने का, स्मार्ट होने का लोगों को नुकसान भरना पड़ा, क्योंकि ये प्रकृति आपकी इंटेलिजेंस पे ही नहीं चलती।
ये कभी भी कुछ भी कर देती है, रैंडमनेस भी होती है, सडन इवेंट्स भी होते हैं, चमत्कार भी होते हैं, बड़ी बड़ी चीजें एकदम से हो जाती हैं। अब जैसे लॉकडाउन लगे थे, लॉकडाउन से पहले जो स्मार्ट लोग थे, इंटेलिजेंट लोग थे, उन्होंने बड़े बड़े फैसले ले रखे थे, लेकिन अचानक से लॉकडाउन लग गया, उनको घाटे लग गए। इस एक्सपेक्टेशन में कि किसी चीज़ के दाम बढ़ जाएंगे, कोई बहुत अच्छा हो जाएगा, उन्होंने कुछ कर रखा था, लॉकडाउन लगते ही सब कुछ बंद हो गया, सब घाटे लग गए। और कई लोग जो इतने समझदार नहीं थे उनको वो घाटे नहीं लगे। तो अगर आप इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं हो, जीनियस नहीं हो, एकदम से चीज़ें नहीं कर पाते, एकदम से प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं कर पाते, तो निराश मत हो दोस्तों। ये जीवन आपको भी बराबर का ही मौका देगा, बशर्ते कि आप लेजी ना हो, कर्म ही ना करते हो, खाली ना बैठते हो तो अलग बात है। तो तो मौके आना बहुत ही मुश्किल है कि कोई लॉटरी लग जाए, लाखों में से एक चांस है। अगर आप अपने कर्म कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, सही तरीके से काम कर रहे हो, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगा पा रहे, प्रोएक्टिव नहीं बन पा रहे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, शांति से काम करते रहो, लाइफ अपने आप आपको मौका देगा आगे बढ़ने का। और जो बहुत ज़्यादा दिमाग चला रहे हैं, लाइफ उनसे कहीं मौके छीन भी लेता है। जो पेशेंस वाले मौके होते हैं, जो एकदम से पैदा हो जाते हैं, वो मौके वो पकड़ नहीं पाएंगे क्योंकि वो किसी और ही डायरेक्शन में चल पड़े होंगे। तो ये जो इंटेलिजेंस है, इसको इतना सुपीरियर मत समझो कि खुद को इंफीरियर समझने लगो। आपको भी उतने ही मौके मिलेंगे और उनसे भी उतने ही मौके छीने जाएंगे, तो इवेंचुअली आप लोग बराबर ही आके खड़े हो जाओगे। तो दोस्तों, जो स्मार्ट लोग होते हैं, इंटेलिजेंट लोग होते हैं, वो आम जीवन से थोड़ा सा हट जाते हैं, थोड़े से प्रोएक्टिव हो जाते हैं, दिमाग के घोड़े उनके दौड़ते रहते हैं, हर चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं, लोगों को ऑब्जर्व करते हैं, एकदम तुरंत फैसले लेते हैं, बड़े-बड़े फैसले ले लेते हैं, एक स्टेप आगे चलते हैं। लेकिन हमेशा ध्यान रखना, जो इतनी फास्ट चलेगा ना, उतना ही ज़्यादा गिरने के चांस उनके होंगे। जो सिंपल तरीके से मेहनत करते हुए आगे बढ़ेगा वो बार-बार नहीं गिरेगा, वो स्लो एंड स्टडी आगे बढ़ता रहेगा। कभी आप बचपन में रेस में दौड़े होगे, अपने भाई बहनों के साथ, दोस्तों के साथ रेस करी होगी। कई बार आपने देखा होगा जो बहुत तेज दौड़ता है ना, जिसकी जीत निश्चित है, वो बीच में कहीं गिर जाता है और धीरे दौड़ने वाले रेस जीत जाते हैं। तो लाइफ में भी ऐसा ही होता है दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूं कभी भी किसी को भी निराश होने की जीवन में जरूरत नहीं है। ये जीवन बहुत ही अलग है, बहुत ही सुपीरियर है, बहुत ही स्मार्ट है। ये प्रकृति ये ताने बाने ऐसे बुनती है, इस जीवन को ऐसे बुनती है कि हर जीवन को एक अलग, एक यूनिक, एक अच्छी कहानी मिल जाती है, बशर्ते कि आप कंपैरिजन्स मत करो। आपके जीवन में बुराइयां भी आएंगी, अच्छाइयां भी आएंगी, डाउन्स भी आएंगे, अप्स भी आएंगे, सब कुछ आपको मिलेगा। कर्म करते रहो, कंपैरिजन्स मत करो, अपने आप की रिस्पेक्ट करो, अपने जीवन की, अपने जेनेटिक्स की, अपने कर्मों की, आत्मा की, शरीर की, सबकी रिस्पेक्ट करो, सब अच्छा होगा। एंड में यही बोलूँगा, बहुत ज़्यादा स्मार्ट नहीं हो कोई बात नहीं, सीधे सीधे कर्मों के प्रोग्रेशन के रास्ते पे चलते रहो, सही कर्म करो, सही रास्ते पे चलो, अपना भला करो, लोगों का भला करो, अच्छे काम करो, मेहनत करो, लाइफ आपको अपने आप मौके निकाल के देगी। अगर बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पा रहे ना, तो भी लाइफ में खुशी ज़रूर हासिल कर लोगे, एक अच्छा जीवन ज़रूर हासिल कर लोगे। और कोई इंसान कितना भी आगे बढ़ जाए, पाना उसने मृत्यु को ही है। तो इस लाइफ में मेन स्थान जो है, सबसे ज़रूरी स्थान है खुशहाली का, खुशी का, तसल्ली का, सेटिस्फैक्शन का, रिश्तों का, अच्छे कर्मों का। उस स्थान को आप मत छोड़ो। Thank you and all the best.